Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है फोर्टीन्थ ऑफ मार्च और फोर्टीन्थ ऑफ मार्च से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करेंगे। तो यदि आप लोगों को इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे इस मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, जिसमें आप लोगों को डेली क्विज, फ्री पीडीएफ और प्रतिदिन के Current Affair का ऑडियो भी मिल सकेगा। इसके अलावा यदि आप एनटीपीसी और ग्रुप डी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे इस नए चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में चाइना और किस देश ने अंतर्राष्ट्रीय चंद्र अनुसंधान स्टेशन स्थापित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो चाइना और रशिया की जो दोस्ती है ये इस समय कुछ ज़्यादा ही हो रही है। इन्हीं दो कंट्रीज़ ने मिलकर के अंतर्राष्ट्रीय चंद्र अनुसंधान स्टेशन स्थापित करने के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं। अब ये है क्या? तो आप लोगों ने आईएसएस के बारे में पढ़ा ही होगा। आईएसएस यानी कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जो कि पृथ्वी से 440 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है। और इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को किसके द्वारा स्थापित किया गया था? पांच कंट्री हैं, अमेरिका, रशिया, फ्रांस, जापान और कनाडा। इन पांच कंट्री ने मिल करके इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इसकी स्थापना की थी, जहां कुछ शोध कार्य किए जाते हैं, मानव यहाँ रह सकते हैं। मानव के रहने के लिए एक फ्लैट तरह का ये बना हुआ है जहां रिसर्च का कार्य किया जाता है। तो ये तो है पृथ्वी से 440 किलोमीटर की ऊंचाई पर। लेकिन अब जो रशिया और फ्रांस है, इसने ये जो अंतर्राष्ट्रीय चंद्र अनुसंधान स्टेशन स्थापित करने के लिए समझौता किया है, ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये स्थापित किया जाएगा पृथ्वी से लगभग तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर की दूरी पर, मतलब कि ये चंद्रमा पर ही इसे स्थापित करने जा रही है। इस स्पेस स्टेशन में एक तरह का घर बनाया जाएगा जिस पर इंसान रहेंगे और रिसर्च करेंगे। तो इसी के लिए ये जो समझौता है ये किया गया है, मतलब कि चाइना ने ये समझौता किया है रशिया के साथ। इन दोनों ही कंट्री के बीच का ये एक समझौता है। तो यदि हम बात करें रशिया की, रशिया की कैपिटल है मॉस्को और इसकी जो कैपिटल है मॉस्को ये स्थित है यूरोप महाद्वीप में। आप देख सकते हैं हाल ही में जो ट्रैफिक इंडेक्स रिलीज़ किया गया था इसमें टॉप पर मॉस्को ही रहा था। भारत की तरफ से टॉप पर था मुंबई। ओवरऑल इसकी रैंकिंग थी दूसरी। तो मॉस्को है कैपिटल, करेंसी है रूबल। रशिया के प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन। भारत और रशिया के बीच दो एक्सरसाइज होती है, एक है इंदिरा, दूसरी है एविया इंदिरा। और यदि आप पश्चिमी रूस में देखेंगे तो कुछ यहाँ से निकलती है वोल्गा रिवर। वोल्गा रिवर जो कि यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी रिवर है, क्योंकि ये जो पश्चिमी रूस है ये तो यूरोप महाद्वीप में ही स्थित है। तो पश्चिमी रूस से निकलती हुई आती है वोल्गा रिवर, जो कि आकर के कैस्पियन सी में आकर के मिल जाती है। और यदि आप रशिया को करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में रशिया के द्वारा इसका पहला आर्कटिक मॉनिटरिंग सैटेलाइट, जिसका नाम है आर्कटिक एम, ये भी लॉन्च किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, दुनिया का सबसे शक्तिशाली कंप्यूटर जिसका नाम है फुकागू, ये उपयोग के लिए तैयार है। तो सवाल ये है कि ये जो फुकागू सुपर कंप्यूटर है इसे किस देश के द्वारा डेवलप किया गया है? इसे डेवलप किया गया है जापान के द्वारा। तो देखिए, यदि आप लोगों को याद होगा तो हाल ही में विश्व के टॉप 500 सुपर कंप्यूटर की जो लिस्ट जारी की गई थी, इस टॉप 500 में टॉप पर रहा था जापान का फुकागू सुपर कंप्यूटर। भारत की तरफ से टॉप पर था परम सिद्धि, लेकिन इस 500 में ओवरऑल इसकी रैंकिंग थी 63। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं फुकागू सुपर कंप्यूटर की, जिसे कि रिकेन और फुजित्सु इन दो जापानी वैज्ञानिकों के द्वारा इसे डेवलप किया गया है और इसका जो नाम है ये माउंट फूजी के नाम पर रखा गया है। माउंट फूजी की लोकेशन जो कि आगे मैं आप लोगों को दिखाऊंगी भी। और सवाल ये भी बनता है कि सुपर कंप्यूटर ये कहते किसे हैं, जैसे कि ये जो आप देख रहे हैं ये है फुकागू सुपर कंप्यूटर। तो देखिए, जो सुपर कंप्यूटर है ये दुनिया का सबसे तेज़ कंप्यूटर होता है जो कि डेटा को बहुत तेज़ी से प्रोसेस करता है। एक जनरल पर्पस के कंप्यूटर को यदि देखा जाए तो उसकी तुलना में जो सुपर कंप्यूटर होता है, मतलब कि सुपर कंप्यूटर की कंप्यूटिंग परफॉर्मेंस को बहुत अधिक मापा जाता है। और सुपर कंप्यूटर की जो परफॉर्मेंस है इसे एम आई पी एस यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड के बजाय किस में मापा जाता है? फ्लॉप्स में। यहाँ फ्लॉप्स का फुल फॉर्म होता है floating point operation per second, इसमें मापा जाता है। और सुपर कंप्यूटर में हज़ारों प्रोसेसर होते हैं जो कि प्रति सेकेंड अरबों और खरबों की गणना कर सकते हैं। तो यही है फुकागू कंप्यूटर जिसे डेवलप किया गया है जापान के द्वारा। तो यदि हम बात करें जापान की, इसकी कैपिटल है टोक्यो। टोक्यो ओलंपिक आप सभी जानते हैं यही होने हैं। यहाँ की करेंसी है येन। हाल ही में यहाँ के नए प्राइम मिनिस्टर भी बनाए गए हैं, इनका नाम है योशिहिदे सुगा। जापान से रिलेटेड चार प्रमुख द्वीप हैं, कौन-कौन से हैं? हकाइडो, होन्शु, सिकोकू और क्यूशु। जापान की जो कैपिटल है टोक्यो, ये इसी होन्शु द्वीप पर बसी हुई है। और अभी जो मैंने आप लोगों को बताया है माउंट फूजी के बारे में, जिसके नाम पर इस सुपर कंप्यूटर का नाम रखा गया है, ये इसी होन्शु द्वीप पर स्थित है। इसकी ऊंचाई है 3775 मीटर। अच्छा, यहाँ से एक और कॉमन क्वेश्चन निकल कर आता है कि विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर कौन था? तो पहला सुपर कंप्यूटर था एलियाक 4, जिसे मतलब कि इस सुपर कंप्यूटर ने 1975 से काम करना शुरू किया था। ये था विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर। यदि आपसे पूछा जाए भारत का पहला सुपर कंप्यूटर कौन सा था, तो ये था परम 8000।
अगला क्वेश्चन है, इसरो ने किस स्पेस एजेंसी के साथ मिलकर संयुक्त पृथ्वी अवलोकन उपग्रह यानी कि earth observation satellite mission radar develop किया है? तो ये भी हाल ही में डेवलप किया गया है नासा के साथ मिलकर के। नासा जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, नासा के साथ मिलकर के इसरो ने अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट मिशन के लिए सार को डेवलप किया है। सार यानी कि सिंथेटिक अपर्चर राडार, जिससे कि हाई रेजोल्यूशन इमेज मिल सकेगी। तो यदि हम बात करें नासा की, अभी मैंने बताया है ये अमेरिका की स्पेस एजेंसी है, इसकी स्थापना 1958 में की गई थी, जबकि भारत की जो स्पेस एजेंसी है इसरो, इसकी स्थापना की गई थी 1969 में। नासा का हेडक्वार्टर स्थित है वॉशिंगटन डीसी में, इसरो का हेडक्वार्टर स्थित है बैंगलोर कर्नाटक में। नासा का जो चंद्र मिशन है इसका नाम है आर्टेमिस, जो कि लॉन्च किया जाएगा 2024 में। जबकि भारत का जो अगला चंद्रयान मिशन है इसे तो चंद्रयान के नाम से ही जाना जाता है, चंद्रयान थ्री। तो नासा का चंद्र मिशन आर्टेमिस, इसरो का चंद्र मिशन चंद्रयान, चंद्रयान थ्री जो कि लॉन्च किया जाएगा 2022 में। अच्छा, इसरो से रिलेटेड एक और फैक्ट आप याद रख सकते हैं। अभी हाल ही में इसरो के द्वारा पी एस एल वी यानी कि polar satellite launching vehicle C fifty three के माध्यम से 19 सैटेलाइट को लॉन्च किया गया, जिसमें कि एक है ब्राज़ील का अमेजोनिया वन। हाल ही में अर्जुन सहायक परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया जा रहा है? तो अर्जुन सहायक परियोजना इसका निर्माण किया जा रहा है धसान नदी पर। तो सबसे पहले हम जानेंगे इस परियोजना के बारे में, फिर हम जानेंगे धसान नदी के बारे में। ये जो परियोजना है अर्जुन सहायक परियोजना, ये लगभग 2600 करोड़ रुपए की लागत से बनाई जा रही है। किस नदी पर? तो धसान नदी पर। और इस परियोजना के माध्यम से उत्तर प्रदेश के बांदा, महोबा और हमीरपुर के एक सौ अड़सठ गांवों में डेढ़ लाख से अधिक किसानों को सिंचाई की सुविधा मिल सकेगी। और इस प्रोजेक्ट के पूरा होने के बाद लगभग चार लाख लोगों को पीने का साफ पानी मिल सकेगा। और इस परियोजना के तहत पंद्रह हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र को सिंचाई भी मिल सकेगी। तो ये है अर्जुन सहायक परियोजना जिसका निर्माण किया जाना है धसान नदी पर। अब यदि हम बात करें धसान नदी की, तो यहाँ मैंने मध्य प्रदेश का मैप रखा है क्योंकि इसका उद्गम कुछ यहीं से है, इसे हम समझ लेते हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश का ये जो अनूपपुर जिला आप देख रहे हैं जी, यहाँ से निकलती है नर्मदा नदी, जो कि मध्य प्रदेश की सबसे लंबी रिवर है। इसकी लंबाई है 1312 किलोमीटर। यहाँ हमें नर्मदा नदी याद नहीं रखनी है, ये मैंने इसलिए बताई है क्योंकि ये मध्य प्रदेश की सबसे लंबी नदी है और यहीं से उद्गम हो रहा है धसान नदी का।
इसे आप कुछ ऐसे रिलेट करेंगे। कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि गंगा की जो सबसे बड़ी सहायक नदी है, इसका नाम है यमुना। गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी ये है यमुना। यमुना की प्रमुख सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं? तो ये है चंबल, केन और बेतवा। ये तो आप लोगों को याद ही होगा। तो ये जो धसान नदी है ये बेतवा की ही सहायक नदी है। बेतवा नदी जिसका उद्गम आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरह से होता है। ये है रायसेन। रायसेन के कुमारा गांव से निकलती है बेतवा रिवर। इसकी लंबाई है 480 किलोमीटर। इसे वेत्रावती नदी के नाम से भी जाना जाता है। और इस बेतवा नदी की प्रमुख सहायक नदियां हैं बीना, धसान, जामनी और हलाली, लेकिन हमने याद रखना है धसान। आप देख सकते हैं यहाँ से निकल रही है बेतवा नदी और कुछ यहाँ से आकर के मिल जाती है इसमें धसान रिवर। धसान रिवर ये इससे दाएं तट से आके मिल रही है, जिसकी लंबाई है 665 किलोमीटर। इसी धसान नदी पर ये है अर्जुन सहायक परियोजना, जिसके बारे में हमने डिस्कस किया है। हाल ही में किस देश ने कोरोना महामारी से लोगों को बचाने के लिए अपने पहले बड़े टीकाकरण क्लिनिक का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया गया है न्यूजीलैंड के द्वारा। मतलब कि कोरोना महामारी से लोगों को बचाने के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं उससे और भी बढ़ाने के लिए न्यूजीलैंड ने अपने पहले बड़े टीकाकरण क्लिनिक का उद्घाटन किया है। और कहाँ किया है? दक्षिणी ऑकलैंड में। और ये जो टीकाकरण होगा ये दिसंबर 2021 तक चलना है और इसके लिए न्यूजीलैंड फाइजर वैक्सीन का इस्तेमाल करेगी। तो आप देख सकते हैं ये है न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड का ये है ऊपरी हिस्सा, ये है दक्षिणी हिस्सा। इन दोनों के ही बीच में एक स्ट्रेट है जिसका नाम है कुक स्ट्रेट। न्यूजीलैंड की कैपिटल है वेलिंगटन, करेंसी है डॉलर। हाल ही में यहाँ की दोबारा से प्राइम मिनिस्टर बनाई गई हैं जेसिका अर्डन। न्यूजीलैंड की कैबिनेट में शामिल होने वाली पहली भारतीय ये बनी है प्रियंका राधाकृष्णन। इसके अलावा न्यूजीलैंड के नीचे में ही कुछ यहाँ पास अभी हाल ही में विश्व के आठवें महाद्वीप की भी खोज की गई है जिसका नाम है जीलैंडिया। अच्छा, न्यूजीलैंड से रिलेटेड एक और फैक्ट आप याद रख सकते हैं। हाल ही में वर्ल्ड बैंक के द्वारा जो ईज ऑफ डूइंग रैंकिंग जारी की गई थी इसमें टॉप पर रहा था न्यूजीलैंड। भारत की रैंकिंग थी 63। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राज्य अमेरिका में 2020 के लिए top 20 global women of excellence award से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित की गई हैं तमिलिसाई सौंदरराजन। ये हैं कौन? तो ये हैं तेलंगाना की राज्यपाल, जिन्हें अभी हाल ही में पुदुचेरी के भी उपराज्यपाल का एडिशनल चार्ज दिया गया है। इन्हें इस प्रतिष्ठित अवार्ड से क्यों सम्मानित किया गया है? तो इनके द्वारा जो उत्कृष्ट सर्विस की गई है, जैसे कि महिला अधिकारों के लिए, जेंडर इक्वालिटी, हेल्थ और एजुकेशन के फील्ड में जो इन्होंने अच्छे काम किए हैं, इसके लिए इन्हें इस प्रतिष्ठित अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
अब देखिए, हम उन नामों को डिस्कस करें जिन्हें अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अवार्ड मिले हैं। यदि हम बात करें किरण मजुमदार शॉ की, जो कि बायोकॉन के संस्थापक है, इन्हें last year order of Australia से सम्मानित किया गया था और ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया पाने वाली ये चौथी भारतीय हैं। इनसे पहले तीन कौन हैं? मदर टेरेसा, जिन्हें 1982 में ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया था। फिर हैं भारत के पूर्व अटॉर्नी जनरल सोली सोरबजी, जिन्हें कि 2006 में सम्मानित किया गया था। इसके बाद 2012 में सचिन तेंदुलकर और अभी हाल ही में किरण मजुमदार शॉ, इन्हें भी ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया से सम्मानित किया गया और ये सम्मान पाने वाली चौथी भारतीय बनी। फिर यदि हम बात करें निर्मला सीतारमन जी की, तो हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा दुनिया की जो सबसे शक्तिशाली महिलाओं की लिस्ट जारी की गई थी, इसमें निर्मला सीतारमन जी ये हैं 41 स्थान पर, टॉप पर हैं जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल। के के शैलजा ये कौन है? तो ये हैं केरल की हेल्थ मिनिस्टर। इन्हें भी अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशन के द्वारा सम्मानित किया गया था। और क्यों सम्मानित किया गया था? कोरोना महामारी से निपटने के लिए इन्होंने जो बेहतर प्रयास किए इसके लिए। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में महिला अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन पूरा करने वाली दुनिया की दूसरी और भारत की पहली खिलाड़ी कौन बनी है? तो दुनिया की दूसरी और भारत की पहली खिलाड़ी ये बन गई हैं मिताली राज, जिनकी इमेज आप देख सकते हैं। अच्छा, ये दुनिया की दूसरी खिलाड़ी बनी है तो पहली कौन थी? पहली थी इंग्लैंड की शार्लोट एडवर्ड्स। तो मिताली राज दुनिया की दूसरी और भारत की ऐसी पहली खिलाड़ी बन गई हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दस हज़ार रन पूरे किए हैं। साथ ही आप ये भी याद रखेंगे कि टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाली महिला खिलाड़ी, भारतीय महिला खिलाड़ी ये मिताली राज ही है, जो कि राजस्थान से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि सबसे लंबे समय तक वनडे खेलने वाली भारत की दूसरी क्रिकेटर ये भी मिताली राज ही हैं। पहले स्थान पर हैं सचिन तेंदुलकर। इन्हें 2015 में पद्मश्री और 2003 में अर्जुन अवार्ड से भी सम्मानित किया जा चुका है। अगला क्वेश्चन है, ये भी स्पोर्ट्स से ही रिलेटेड है। टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक बनाने वाले अफगानिस्तान के पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो अफगानिस्तान के पहले खिलाड़ी ये बन गए हैं हशमतुल्लाह शहीदी, जिन्होंने कि टेस्ट क्रिकेट में दोहरा शतक लगाया है। इनकी इमेज आप देख सकते हैं। अब ये बिलोंग करते हैं अफगानिस्तान से, तो ये है अफगानिस्तान की लोकेशन, ये है इंडिया, ये है पाकिस्तान, इसके बाद है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान की राजधानी है काबुल। यहाँ की करेंसी है अफगान अफगानी और प्रेसिडेंट है अशरफ गनी। अच्छा, यदि आप करंट से रिलेट करेंगे तो हाल ही में अफगानिस्तान में एक बांध का जो टेंडर है ये भारत को दिया गया है। इस बांध का नाम क्या है? सहतूत बांध। सहतूत बांध का जो निर्माण है ये किया जाएगा भारत के द्वारा और भारत के द्वारा अफगानिस्तान में बनाया जाने वाला ये दूसरा बांध है। पहला बांध कौन सा था? सलमा बांध, जिसका उद्घाटन 2016 में किया गया था।
अगला क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता की पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनाने के लिए प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने 12 मार्च को अहमदाबाद में दांडी मार्च की कौन सी वर्षगांठ को हरी झंडी दिखाई है? तो देखिए, हिस्ट्री के जो क्वेश्चन है ये करंट में तो काफ़ी कम ही देखने को मिलते हैं, पर जो भी मिलते हैं वे इम्पॉर्टेंट होते हैं। तो हाल ही में दांडी मार्च की नाइन्टी फर्स्ट जयंती मनाई गई है। इसके बारे में कुछ की पॉइंट है जो कि हम डिस्कस कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी। तो स्वतंत्रता की जो पचहत्तरवीं वर्षगांठ मनानी जानी है, इसके लिए इन्होंने 12 मार्च को, मतलब कि हाल ही में अहमदाबाद से दांडी मार्च की नाइन्टी फर्स्ट वर्षगांठ को हरी झंडी दिखाई है। दांडी मार्च आप सभी जानते हैं, नमक कानून तोड़ने के लिए जिसकी शुरुआत की गई थी 1930 में, और गांधी जी के आह्वान पर ये दांडी मार्च आयोजित की गई थी, मतलब कि दांडी मार्च चला था जिसका नेतृत्व महात्मा गांधी जी ने ही किया था। और ये जो शुरू किया गया है महात्मा गांधी के साबरमती आश्रम से, ये कार्यक्रम है जो कि आज़ादी के अमृत महोत्सव को मनाने के लिए राज्य सरकार के कार्यक्रम का भी हिस्सा है। आज़ादी का अमृत महोत्सव ये यहाँ पर लिखा भी हुआ है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है? तो हाल ही में इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के दोबारा से अध्यक्ष बन गए हैं थॉमस बाक, जिनकी इमेज आप देख सकते हैं। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट है ये संस्था जिसका नाम है इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी, इसकी स्थापना 23 जून अठारह सौ चौरानवे में की गई थी। हेडक्वार्टर स्थित है लॉजन, स्विट्जरलैंड में। अब मैं आप लोगों को ओलंपिक से ही रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताती हूँ जो कि अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला तो ये है कि ओलंपिक का जन्मदाता ये किसे कहा जाता है? पीरे डी कुर्बतिन को। इसके अलावा ओलंपिक जो कि हर चार साल में आयोजित किए जाते हैं, और अभी हमने डिस्कस किया है कि इसकी शुरुआत 1894 से की गई थी, लेकिन इसमें महिलाएं, मतलब कि महिलाओं ने कब से पार्टिसिपेट करना शुरू किया था? 1900 से। और दो तरह के ओलंपिक होते हैं, समर ओलंपिक और विंटर ओलंपिक। अभी जो टोक्यो में होना है ये समर ओलंपिक ही है। समर ओलंपिक 2020 जो कि 2020 में होना था, लेकिन कोरोना के कारण इस साल हो रहा है। समर ओलंपिक 2020 जो कि आयोजित होना है टोक्यो जापान में, इसके चार साल बाद समर ओलंपिक 2024 जो कि आयोजित किया जाएगा फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। फिर यदि हम बात करें विंटर ओलंपिक की, तो विंटर ओलंपिक जो कि होना है 2022 में, इसका आयोजन चाइना में किया जाएगा। इससे जो नेक्स्ट होगा 2026 में इसे होस्ट करेगा इटली। तो ये आप याद रखेंगे।
अब यदि हम अदर ऑप्शन को डिस्कस करें तो हाल ही में न्यूजीलैंड के जो ग्रेग बार्कले हैं ये आईसीसी के अध्यक्ष बनाए गए हैं। आईसीसी स्थापना हुई थी 1909 में, हेडक्वार्टर स्थित है दुबई यूएई में। भारतीय मूल के जो नरिंदर बत्रा हैं ये अध्यक्ष हैं इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के। इसका हेडक्वार्टर स्थित है लॉजन स्विट्जरलैंड में। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर था तीरथ सिंह रावत। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, हाल ही में young global leader world economic forum के लिस्ट में किसे शामिल किया गया है? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much.